आज महाराश्ट्र सरकार के कौशल विकास विभाग ने किले स्वच्छता अभियान की शुरुआत की है जिसके तहट छत्रपति शिवाजी महाराज जी से जुड़े 350 किलों की सफाई ITI के 150,000 विद्यार्थी और स्वयन से भी संस्थाएं करेंगी यह कार्य केवल आज नहीं आगे भी चलता रहेगा यह सारे किले महाराश्ट्र के वैभव हैं महाराश्ट्र सरकार द्वारा किलों के जतन एवं समवर्धन के लिए DPDC में 3% फंड आरक्षित किया गया है इससे पहले किसी भी सरकार ने किलों के जतन एवं समवर्धन के लिए फंड उपलब्ध नहीं कराया था प्रधान मंत्री मोदी जी ने स्वच्छ भारत अभियान इस देश में शुरू किया और उसके बाद लोगों ने भी बहुत बड़े पैमाने पर उसमें सहबागिता दी सरकारों ने सहबागिता दी अभियाज से जो अभियान शुरू हुआ है विशेश रूप से महाराष्ट में हमारा जो कौशल्य विकास विभाग है उसके मंत्री मंगल प्रभात लोडाजी इनके नित्रुतु में महाराष्ट के साड़े तीन सो किलो पर हमारे ITI के विद्यार थी और कुछ स्वयम से भी संस्थाय मिलकर उन किलो की सफाई कर रही है महाराष्ट का वैभाव यह हमारे किले है छत्रपती शिवराय शिवाजी महाराज इनके राज्जा भिशेक को साड़े तीन सो साल पूरे हुए है इसलिए साड़े तीन सो किलो को साफ करना उसका जतन करना इस प्रकार का प्रयास यह हमारी तरप से हो रहा है इसके साथ साथ सरकारी कारेले हो अलग-अलग प्रकार की जगे हो सारवजनिक जगे हो सब जगह सफाई अभियान चल रहा है मुख्यमंत्री जी भी चोपाटी पर सफाई अभियान कर रहे है सारे मंत्री अलग-अलग जगह सफाई अभियान कर रहे है तो मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रधान मंत्री जी ने सवच्च भारत अभियान का जो कॉल दिया था उसको एक प्रकार से बड़े पहमाने पर महाराष्ट में हम लोग स्वच्छता के माध्यम से रिस्पॉंड कर रहे हैं। कि अब ये फंड हर साल उपलब्द होने वाला है। इसलिए मुझे लगता है कि इसके माध्यम से हम कीलो को साफ रख पाएंगे।